इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं एक हजार आठ श्री आदिनाथ दिगंबर जैन मंदिर, आर के कॉलोनी, भीलवाड़ा, राजस्थान।
नीति हमें सिखाती है कि हमें अपना नज़रिया सुधारना चाहिए। कोई भी चीज़ दुनिया की हो, चेतन हो, अचेतन हो, गुण और दोष सभी में है। किसी में अधिक गुण है, किसी में कम, किसी में अधिक दोष हैं, किसी में कम। लेकिन ऐसी कोई भी वस्तु नहीं जिसमें गुण और दोष ना हो। लेकिन अगर अपन नज़रिया अच्छा रखते हैं और गुण ग्राहिता रखते हैं, गुणों को ग्रहण करते हैं, दोषों को नहीं ग्रहण करते, तो हमारे भी व्यक्तित्व का निर्माण होगा। तो जीवन की किसी भी परिस्थिति में अपन गुणग्राही बने। अगर ये गुणग्राहिता गुण अपने पास आ गया है, ये भी एक बहुत बड़ा गुण है, गुण ग्रहण करने का गुण। क्योंकि अक्सर ये देखा जाता है कि गुण ग्रहण करने वाले लोग बहुत कम हैं। दूसरों के गुण देख करके ईर्ष्या उत्पन्न होती है, ईर्ष्या। और जब वो ईर्ष्या उत्पन्न होती है, आपके गुण चले जाते हैं। किसी के अंदर आपने गुण देखा और उसके प्रति आपके ईर्ष्या का भाव आ गया, आपका गुण चला जाएगा। एक व्यक्ति के यहाँ व्यापार के दुकान में जब वो व्यापार कर रहा था तो पड़ोसी के यहाँ तीन ग्राहक चले गए, उसके यहाँ एक आया। अगर वो ये ना देख करके कि पड़ोसी के यहाँ तीन गए हैं, अपने यहाँ वाले एक को अच्छे से चलाता, उसको ही अच्छे से माल दिखाता, तो तीन के बराबर वो अकेला पैसा कमा लेता। इतना विवेक होना चाहिए। आज की नीति कह रही है कि मूर्ख और ज्ञानी, मूर्ख और ये विपरीत लोग हैं, एक अत्यंत मूर्ख और एक अत्यंत ज्ञानी, कमजोर और बलवान, एक ताकतवर है और एक, एक बलहीन है, एक बलवान है, चंचल और गंभीर, क्षण क्षण में पीपल के पत्ते की तरह जिसका मन घूम रहा हो वो चंचल, और एक गंभीर सुमेरु के समान, और पापी और धर्मात्मा एक साथ रह सकते हैं। मूर्ख ज्ञानी, चंचल गंभीर, पापी धर्मात्मा और कमजोर और बलवान, ये एक साथ रह सकते हैं, एक साथ रह सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बस एक शर्त है, बस शर्त इतनी है कि परस्पर में टकराए नहीं, एक दूसरे के गुण देखते रहे।
अगर मूर्ख ज्ञानी के गुण देखता रहेगा और ज्ञानी मूर्ख के गुण देखता रहेगा तो दोनों का मैत्री संबंध चलता रहेगा। कमजोर बलवान का गुण देख ले और बलवान कमजोर का गुण देख ले। एक मिनट के लिए आप सोचो कि गुण किसमें नहीं है। जो कौवा होता है ना कौवा, उसमें भी गुण रहता है। वो अकेले कभी कुछ नहीं खाता, वो काव काव करके सबको बुलाता है, उसमें भी तो गुण रहता है। दस लाख प्रकार की वनस्पतियां हैं, उन दस लाख प्रकार की वनस्पतियों में सारी की सारी वनस्पतियों में औषधि है। प्रयोग करना आना चाहिए, देखना तो आना चाहिए। वही बबूल का पेड़ जिसको कोई देखना पसंद नहीं करता, कोई देखना पसंद नहीं करता, लेकिन जब शरीर की शक्ति क्षीण होती है तो उसकी बबूल की फली काम आती है। और किसी को पथरी हो जाए तो जिस बबूल के में सफ़ेद कांटे हों उसकी पंद्रह पत्तियां दही से खा ले एक चम्मच, तीन दिन में उसकी पथरी निकल जाएगी। तो उस बबूल के पेड़ में भी गुण है, उस बबूल के पेड़ में भी गुण है। तो गुण देखोगे तो गुण मिलेंगे और दोष देखोगे तो दोष मिलेंगे। जो बबूल के पेड़ के कांटे देखते हैं उनको केवल कांटे कांटे दुख मिलते हैं, और जो बबूल में फल देखना पसंद करते हैं उनको फल मिलते हैं। ये अपने अंदर का विवेक है कि अपन क्या देख रहे हैं, अपन क्या देख रहे हैं, किसमें क्या देखना पसंद कर रहे हैं। ये अंतरंग का विषय है। इसलिए एक दूसरे के गुण देखें। क्या देखें? अगर आप कमजोर हैं तो बलवान वाले के गुण देख लें, आप बलवान हैं तो कमजोर के गुण देख लें। पारस्परिक संबंध व्यापारिक हो, धार्मिक हो या पर्सनल हो, वो तभी बच के रह पाएगा जब आप एक दूसरे के गुण देखेंगे, क्योंकि दोष तो सभी में है। ये आप भूल जाइए कि दोष किसी में नहीं है। जिनमें दोष नहीं है वो यहाँ नहीं है, जिनमें दोष नहीं है वो परमात्मा बन चुके हैं। जिनको जैन लोग अरिहंत भगवान कहते हैं, केवली भगवान कहते हैं, सिद्धांत कहता है कि उनमें भी चार दोष बचे हैं। तो जिनमें दोष नहीं है वो यहाँ नहीं है। तो इसका मतलब जो यहाँ है उनमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई त्रुटि है, कोई ना कोई कमी है। तो क्यों ना अपन गुणग्राहिता रखें कि शीशा पत्थर साथ रहे तो बात नहीं घबराने की, शीशा पत्थर साथ रहे तो बात नहीं घबराने की, बस इतना सा ध्यान रहे, बस इतना सा ध्यान रहे कि जिद ना हो टकराने की।
शीशा और पत्थर साथ में रह सकते, एक में कठोर गुण है, एक में नाजुकता है, एक कठोर है और एक नाजुक है, फिर भी दोनों साथ में रह सकते हैं। इसलिए शीशा पत्थर साथ रहे तो बात नहीं घबराने की, बस इतना सा ध्यान रहे, जिद ना हो टकराने की। वो टकराएंगे नहीं तो दोनों जी सकते हैं, और जहां टकरा गए शीशे का भविष्य खत्म है। अभी मूर्ख है और एक ज्ञानी है, अब दोनों एक दूसरे से टकरा गए तो जिसके गुण ज्यादा होंगे, जो बलवान होगा बौद्धिक रूप से, ऐसा व्यक्ति जीतेगा। इसलिए कोई भी किसी के भी साथ रहे, बात घबराने की नहीं है, बस आपस में एक दूसरे के गुण देखते रहें। अगर आप गुण देखते रहें, मेरा मानना है कि आपकी जगत से प्रीति रहेगी। इसलिए युधिष्ठिर बनना, दुर्योधन नहीं बनना, दुर्योधन नहीं बनना। गुरु द्रोण ने कहा कि जाओ भैया, नगर में कोई एक ऐसा मिल जाए गुणवान, तो उसको ये टोकनी भर के लाडू दे आना, लाडू दे आना। युधिष्ठिर दुर्योधन को भेजा, सुबह की शाम हो गई, एक लाडू नहीं खिला पाया। बोले उसमें वो तो साहूकार है, वो ऐसा है, वो ऐसा है। युधिष्ठिर को भेजा तो युधिष्ठिर बस आश्रम के बाहर निकले, तीन चार स्वान थे, उनको लड्डू खिला दिए पूरे। बोले क्यों? बोले एक रोटी खाते हैं वो दिन भर आश्रम की सेवा करते हैं। दुर्योधन से पूछा क्या हुआ? बोले एक भी गुणवान नहीं था, कहां से मिल गया इसको? गुरु द्रोण कहते हैं एक बार और परीक्षा लेता हूं, जाओ दुर्योधन देख के आओ, पूरे नगर में हस्तिनापुर में कोई एकाध तुमको अच्छा व्यक्ति मिल जाए। दुर्योधन घूम के आए, बोले एक भी अच्छा आदमी नहीं मिला। युधिष्ठिर को भेजा एक आध ऐसा व्यक्ति देख के आओ जिसमें कोई दोष ना हो। गए, बोले एक भी दोष नहीं है किसी में, सभी अच्छे लोग हैं। उस दिन गुरु द्रोण कहते हैं बेटा तू आज से धर्मराज युधिष्ठिर है। और यद्यपि दुर्योधन का नाम सुद्योधन था, फिर उन्होंने उसका नाम दुर्योधन कर दिया, क्योंकि गुणग्राहिता नहीं थी ना। गुणग्राहिता होती है तब आनंद आता है। तो इलाज करा के रखे नजरिए का। कहते हैं कि नज़र का इलाज तो है जमाने में, नज़रिए का नहीं है। अपन नज़रिए का इलाज करें। आने वाला समय आपके लिए अच्छा हो, अच्छे से अच्छा हो, सबसे अच्छा हो। इसके लिए आप अपने भावों को, मन को, चित्त को अच्छा करें, गुणग्राहिता रखें, कभी भी छोटी-छोटी बातों पे टकराए नहीं।
किसी ने कुछ कह दिया तो जी बोल के ठीक है, उसकी अपेक्षा तो सही है ना। कोई कह रहा है आपसे कि आप पागल हो, तो ठीक है, उसकी अपेक्षा सही तो कह रहा है कि पागल हो। अब आप अपने ऊपर लगाओ तो मैं पाप का गलन करता हूं तो पागल हूं। अगर कोई कह दे कि बंदर हो तो बोलना हाँ बंदर हूं, क्यों, कभी ना कभी तो रहे होगे किसी ना किसी भाव में। कोई बोलते आप तो देव हो, हाँ तो आगे वाले भाव में देव बनेंगे। ऐसी गुणग्राहिता रखें, भूलना नहीं। शीशा पत्थर साथ रहे तो बात नहीं घबराने की, बस इतनी सी बात ध्यान रहे कि जिद ना हो टकराने की, ऐसा समझना शेष अपन आगे देखेंगे। भगवान महावीर स्वामी की।
नीति क्लास, नीति क्लास।
नीति क्लास।